हेलो एवरीवन, मैं Ankit Kumar आज आपके सामने एक और नया वीडियो लेकर आया हूं, जहां पर हम लोग जानेंगे कि रिमांड क्या होता है। इसके बारे में डिटेल डिस्कशन इसलिए भी जरूरी है क्योंकि सामान्य जीवन में यह शब्द काफ़ी प्रचलित रहता है। मूवी, वेब सीरीज या फिर सामान्य जीवन में भी हम इस वर्ड को काफ़ी देखते हैं, क्योंकि हर समाज में क्राइम बहुत तेज़ी से बढ़ गया है और लोगों को रिमांड पे ले जाते हुए आपने बहुत देखा है। इस टॉपिक को शुरू करने से पहले बस एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, अनअकैडमी प्लस पर आप किसी भी कैटेगरी का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो लाइफ टेन कोड को यूज करना ना भूलें। या हर कैटेगरी में अप्लाई है, चाहे वो यूपीएससी हो, चाहे वो Judiciary हो, चाहे एसएससी, बैंक, कहीं पर भी हो। चलिए, जो हमारी दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ, उन्नीस सौ तिहत्तर है, उसकी धारा एक सौ सड़सठ काफ़ी महत्वपूर्ण है इस टॉपिक को समझने के लिए। आपको पता होगा कि जब किसी भी आरोपी या अपराधी को गिरफ्तार करती है पुलिस तो 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत करना होता है। अब वो 24 घंटे के अंदर अगर नहीं प्रस्तुत करती है तो वह अपने मौलिक अधिकारों का प्रयोग कर सकता है और सुप्रीम कोर्ट व हाई कोर्ट जा सकता है। ये बात आप लोगों को मैंने फंडामेंटल राइट्स वाले चैप्टर में बताई हुई है। तो वहां पे ये प्रावधान कैसे किया गया है, ये धारा एक सौ सड़सठ के तहत ही किया गया है कि आप 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने प्रस्तुत करिए, वो आरोपी हो या अपराधी। आरोपी और अपराधी में एक फर्क आपको बता देता हूं। आरोपी के अंदर, आरोपी क्या होता है, इसके ऊपर सिर्फ घटना के आरोप लगते हैं, आरोप सिद्ध नहीं हुआ रहता है, जबकि अपराधी उसके ऊपर अपराध सिद्ध हो चुका होता है। ठीक है, यहाँ पे अपराध सिद्ध हो जाता है कि हाँ इस व्यक्ति ने इस व्यक्ति ने ही क्राइम किया है। तो जब सिद्ध हो जाता है तो वह अपराधी बन जाता है, और जब आरोप लगते हैं तो वह आरोपी कहलाते हैं। यानी कि अभी किसी बात के साक्ष्य नहीं है कि उसने ही क्राइम किया है। तो इस आधार पर यह अंतर आपको पता होना चाहिए। जहां पुलिस आरोपी द्वारा अंजाम दी गई वारदात के बारे में जज को जानकारी देते हैं, जिसके बाद मामले की जितनी भी संज्ञान लेने वाली चीजें होती हैं उसके आधार पर पूछताछ शुरू करी जाती है। अब कोर्ट में मौजूद मजिस्ट्रेट को एक अर्जी देकर पुलिस आरोपी या अपराधी को हिरासत यानी रिमांड पर मांगती है। अब यानी रिमांड कब मांगी जाती है? जब 24 घंटे के अंदर वह उस आरोपी से या अपराधी। आप सोच रहे होंगे कि सर यहाँ पे अपराधी शब्द क्यों इंट्रोड्यूस किया जा रहा है, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि जिस व्यक्ति को पकड़ा जाता है उसके खिलाफ साक्ष्य होते हैं या फिर वह खुद ही स्वीकार कर लेता है कि उसने ही वह क्राइम किया है, इसलिए आरोपी और अपराधी दोनों शब्दों का प्रयोग किया जा रहा है। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि मान लेते 24 घंटे के अंदर उसको मजिस्ट्रेट के सामने तो प्रस्तुत कर दिया गया, अब ऐसी स्थिति में उसकी बेल भी हो सकती है, वो अपनी बेल करा सकता है। लेकिन पुलिस चाहती है कि अब हम उसके खिलाफ या उससे और भी अधिक जानकारी लेना चाहते हैं, तो अधिक जानकारी लेने के लिए वह क्या कर सकती है, मजिस्ट्रेट से रिक्वेस्ट कर सकती है कि इन्हें जो है ना रिमांड पे भेजा जाए ताकि हम इन्वेस्टिगेशन कर सकें। यानी कि इसका मतलब क्या है, पुलिस अधिकारी जो किसी क्राइम का इन्वेस्टिगेशन यानी कि जांच कर रहा है वह अपने पास उपलब्ध सबूतों के आधार पर उस व्यक्ति को गिरफ्तार कर चुका है और अब उससे पूरी इंफॉर्मेशन लेना चाहता है उस अपराध की या फिर जो कुछ वह जानता है उसके संदर्भ में, यानी कि वह एक तरीके से इन्वेस्टिगेशन को आगे बढ़ाने के लिए उस व्यक्ति की हेल्प लेना चाहता है या फिर उस व्यक्ति से संपूर्ण जानकारी उस अपराध से संबंधित लेना चाहता है। तो ऐसी स्थिति में उसको गिरफ्तार कर लिया जाता है। लेकिन यहाँ पर उसे किसी भी तरीके से फिजिकली असॉल्ट नहीं किया जा सकता, उसको मारा पीटा नहीं जा सकता है, बस उससे सामान्य पूर्वक जानकारी ली जा सकती है बिना किसी दबाव के, वह अपनी अपनी सामान्य जानकारी के अनुसार दे सकता है। ऐसी स्थिति में उसे जब कोई भी आरोपी जब उसे गिरफ्तार किया जा सकता है तो उसे हथकड़ी नहीं लगाई जा सकती है। ये बात याद रखिएगा, हथकड़ी तभी लगाई जा सकती है जब उसके ऊपर अपराध सिद्ध हो चुका हो, यानी कि जब किसी व्यक्ति के अपराध सिद्ध हो जाते हैं तब उसे हथकड़ी लगाई जा सकती है। किसी आरोपी के ऊपर नहीं, किसी अपराधी को ही हथकड़ी लगाई जा सकती है। ये महत्वपूर्ण फैक्ट है जो आपको याद रखना है। ऐसी स्थिति में वह रिमांड की मांग करेगा कि हाँ इनको रिमांड पे भेज दिया जाए, और ऐसी स्थिति में मजिस्ट्रेट अपने विवेक के अनुसार, विवेक के ऊपर सब कुछ डिपेंड करता है कि वह रिमांड पर भेज सकता है। अब रिमांड, जो रिमांड की अवधि है वो पंद्रह दिन मैक्सिमम होती है, यानी कि एक बार में एक व्यक्ति को पंद्रह दिन की रिमांड पर ही मैक्सिमम लिया जा सकता है। अब जैसे अब पुलिस को लगता है कि इसके बढ़ाना है तो फिर क्या करेंगे, फिर मजिस्ट्रेट के पास जाएंगे, फिर से रिक्वेस्ट डालेंगे और मजिस्ट्रेट को लगेगा कि रिमांड पर भेजा जाना चाहिए तो फिर रिमांड पे भेजा जा सकता है।
ठीक है, बात समझ में आ गई। अगर कोई व्यक्ति ऐसा आरोप है जिस पर अपराध की सजा मृत्युदंड, आजीवन कारावास, दस वर्ष से अधिक की सजा का प्रावधान है, तब ऐसे आरोपी को मजिस्ट्रेट नब्बे दिन के लिए न्यायिक अभिरक्षा यानी कि जेल में भेज देगा। लेकिन अगर अपराध अन्य मामलों में है तब भी तब किसी आरोपी को मजिस्ट्रेट मैक्सिमम साठ दिन के लिए न्यायिक अभिरक्षा में भेज सकता है, इससे अधिक नहीं भेज सकता। ये दोनों फैक्ट याद रखिएगा कि अगर संगीन आरोप है यानी कि बहुत मेजर क्राइम है तो ऐसी स्थिति में उसको नब्बे दिन की न्यायिक हिरासत में भेजा अभिरक्षा में भेजा जा सकता है, और उससे कम है तो मैक्सिमम साठ दिन की रिमांड पे भेजा। पूछताछ के लिए आरोपी को पुलिस रिमांड की अवधि खत्म हो जाने पर या तो पुलिस कोर्ट में अर्जी देकर फिर से रिमांड मांगती है या जरूरत ना पड़ने पर मजिस्ट्रेट या जज के सामने उस आरोपी या अपराधी को अपनी कस्टडी में लेकर जेल भेज देती है। यानी कि ऐसी स्थिति में फिर उसको जेल भेज दिया जाएगा कि हाँ अब हम जो है इनको रिमांड पे नहीं लेना, हमारी आवश्यकता पूरी हो गई। यानी कि एक तरीके से रिमांड जैसी सुविधा किसी भी जांच को संपूर्णता में तब्दील करने के लिए ली जाती है ताकि उस व्यक्ति के द्वारा संपूर्ण इन्फॉर्मेशन यानी कि संपूर्ण जानकारी प्राप्त की जा सके और हाइपोथेसिस और यानी कि जो पूर्वाग्रह है यानी कि जो परिकल्पना बनाई गई है साक्ष्यों के आधार पर या स्थितियों के आधार पर उसको एक बेहतर निष्कर्ष दिया जा सके। उम्मीद करता हूं कि मैंने आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से रिमांड टॉपिक को भी समझाया होगा और अन्य महत्वपूर्ण जानकारी भी दी होगी, जिससे आप अपने जीवन में अवेयरनेस और अपने एग्जाम को क्वालिफाई करने में अहम भूमिका निभा सकें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद।